भूल कर भी किसी को ना बताएं अपने ये राज नमर एक, अपने परिवार की दिक्कत कभी भी किसी के साथ सांजा न करें सभी के परिवार में दिक्कते होती हैं अतह इन्हें बताना मूर्खता ही है ऐसा कहा जाता है कि हर घर अपने आप में एक अलग ही दुनिया है इस दुनिया में जो कुछ भी हो वह बाहर नहीं प्रकट करना चाहिए घर के लड़ाई जगड़े और समस्याओं के बारे में किसी से बाते करना भले ही बड़ा राहत भरा लगता हो लेकिन कई बार हैं मुश्किले और बड़ा देता है जितने जादा लोगों से और जितनी बार इन समस्याओं पर चर्चा होगी समस्याओं उतनी ही बड़ी होती चली जाएंगी नमर दो चाहे कोई आपका कितना ही भरोसे मंद क्यों ना हो अपनी कमजोरी किसी के साथ शेयर ना करें जिस तरह अपनी कमजोरी किसी को नहीं बताते उसी तरह अपनी ताकत भी लोगों से छुपा कर रखनी चाहिए नमर तीन हमें कभी भी किसी भी शक्स को अपनी भावी योजनाओं को नहीं बताना चाहिए चाहिए कितना भी करीवी ही क्यों ना हो हमें नहीं पता होता कि समय के साथ उस शक्स के साथ हमारे रिस्तों में कैसे बदलावा सकते हैं नमर चार आपका प्लान आपका ही प्लान होना चाहिए कोई आइडिया परफेक्ट नहीं होता है और अगर आप किसी को अपना आइडिया बताते हैं तो शायद आप आलोचना का शिकार हो जाएं या फिर कई बार इरश्या की वज़े से सामने वाला शक्स आपके प्लान को अतोस्त सायथ हो जाएं जब तक आपके प्रोजेक्ट अंतिम चरण में ना हो तब तक बिलकुल भी किसी से उसे शियर नहीं करें नमर पांच हर किसी की जंदगी में कुछ बेहद निजी और गोपनिया बाते होती हैं इन बातों को हमीशा खुद तक ही सीमित रखना है इससे आपकी बहुत किर्किरी हो सकती है अपने उदारता पूर कारियों का बखान सब के सामने कभी नहीं करें नेकी करोर दरिया में डाल ऐसे लोगों से साबधान हो जाएं जो आपसे खोद खोद कर कुछ पूछ रहे हैं नमर साथ छोटी मोटी समस्यां जीवन में चलत रहती हैं पती पत्नी का संसार व्यवार गोपनिय रहना चाहिए बहुत से मूर्ख लोग अपनी पत्नी के साथ उनका व्यवार कैसा है यह भी दूसरों को बताते रहते हैं आप अपने परिवार की बाते हमेशा गुपत रखे अन्यथा सुनने वाले तो मजे लेकर हट सकती है लेकिन हमने देखा है कि बहुत से ऐसे लोग भी आपके घर में घुसकर उससे देखना चाहेंगे जिन से आपका कोई खास संबंद नहीं है हालां कि जिस पर आप विश्वास कर रहे हैं वह कितना सही है यह भी देखना जरूरी है नमर नौ आपका धन लोग जानना मांग लेंगे और फिर लोट आएंगे नहीं इसके और भी कई कारण है धन को अपने परचित या रिष्टेदारों से गोपनिय ही रखने की सलहा दी जाती रही है लेकिन ध्यान रखें अपनी पतनी से गोपनिय रखेंगे तो आपके लिए वही धन दुखदायक साबित मिल सकता है गोपनिय दान देवताओं की नजर में रहता है और जिस दान का बखान किया जा रहा है उसका फल निश्फल हो जाता है मंदिर में दान में किसी गरीब को भोजन कराए या किसी भी प्रकार का पुर्ण कारे करें उसका अपने मुह से बखान न करें यदि आपने जैसे किसी के समक्ष जाहिर कर दिया तो समझें वह खारज हो जाएगा नमर 11 गुरुमंत्र साधना और तब यदि आपने किसी योगी गुरु से दिक्षा लिए है तो उसके द्वारा दिया गया गुरुमंत्र गोपनिय रखें हालांकि गुरुमंत्र कई प्रकार के होते हैं जैसे किसी ने आपको कुछ ग्यान दिया या कुछ हुनर सिखाया वह भी गुरु मंत्र है.